देखा जाए तो प्यार करने की कोई परिभासा नहीं होती है इतना इने प्यार करने का कोई टाइमिंग कोई सिच्वेशन्स या फिर कोई एज नहीं होती है प्यार तो हमें किसी से भी हो जाता है जो इनसान हमारे दिल को अच्छा लग जाता है तो हम ना चाते उससे अपनी तरफ attract करने के पीछे लग जाते हैं, मगर यहीं दूसरी और अगर कोई लड़की आप से प्यार कर रही है, या फिर कोई बड़ी एज की लड़की आप से प्यार कर रही है, तो आपको फ्रेंड ये साइन, ये इसारे, या फिर ऐसा काम वो आपके सामने जरूर करती है, ताकि आप उसके तरफ attract हो जाओ, ताकि आप उसके तरफ line देने लग जाओ, उसके तरफ देखने लग जाओ, उसे पहले से ज्यादा attention दे लग जाओ, देखो front, मैं तो आप सको हमीशा कहता हूँ, कुछ नया टौपिक्स कमेंट करो, मैं यहाँ तक की कमेंट सेसे नमें भी कहता हूँ, कुछ नया सजे納 करो, कोई नया टौपिक्स करो, मैंने वो सब इस वीडियो में कवर किया है, बहई मेरे बस इतनी सी बात कीहना चाहता हूँ, कि प्लीज यार वीडियो बनाने में बहुत मेनत लगती है भाई मगर आप फिर भी लाइक नहीं करते लाइक कर दिया करो चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिक सेम बैल को आल पर प्रेस करो चली बताता हूँ फ्रेंड आपको कि जब लड़की किसी लड़के से प्यार कर बैठती है तब उसके सामने वो कैसा काम करती है या फिर कैसे इसारी करती है सबसे पहले मैं आपको दो बाते केलियर कर देता हूँ ठीक है, देखो, पहली बात कि हमने उस लड़की को देखा और देखते ही वो हमें पसंद आ गई और ना चाहते दिल ने उस से प्यार कर बैठा दूसरी बात, यार मैंने उस लड़की की आवा़ाज सुनी सुनते ही ना मैं उसके तरह पागल हो गया, मेरे को ना बस यार वही लड़की ची अपनी लाइप में आजाए तो मेरे जिंदिये में भी कितना जादा मिठास हो जाएगा, ऐसी ठिंक्स बहुत से लड़कों की होती है, और सेम ठिंक्स लड़की की भी होती है, आपको पता है लड़की जाता लड़कों को कैसे अट्रैक करती है, अपने आवाजों से अट्रैक करती है, और लड़की भी जो बड़ी इसकी लड़किया होती है, वो भी लड़कों की आवाज से ही अट्रैक्ट होती है, मगर किस परकार की आवाज, आवाज तो है सभी की अच्छी होती ह यहां पर मैं आपको एक example भी देता हूँ, उस लड़की न आपसे पूछा कैसे हो आप, तो आपने फ्रेंड बहुत ही प्यार से जवाब दिया, कि हान जी हम तो बहुत अच्छे हैं, हम तो ठीक है, आप बताएं आप कैसी है, ठीक है, यह टोन लड़की को impress करता है, यह अपतार नहीं दिखानी है, यहां पर आपको sweet tone दिखाना है, like कुछ लड़की भी ऐसा काम करती है, अगर वो लड़की आपको पसंद करती है, तो आपके सामने हमेशा sweet tone में आपसे बात करना पसंद करेगी, कि हान जी, क्या हुआ, ऐसे क्यों sad बैठ हो, बात क्या है, उदा को समझना मेरे भाई, बहुत ही important point था आपके लिए, और बहुत मेहनत लगा इस point को cover करने में, तो भाईयो, एक like तो बनता है न आपका, अब इस point से जुरी हुई, एक बात मैं आपको और समझा देता हूँ, कि इससे आप sure तो नहीं हो सकते है, कि वो आपको पसंद करती है, या फिर आपसे प्यार करती है, तो इसके लिए ने छोटा सा bonus point समझाता हूँ, कि अगर वो लड़की ज़्यादा तर आपकी voice की ही तारीफ करे, कि तेरी आवाजना बहुत अच्छी है, तो बहुत अच्छी तरीके से बोलता है, तेरी आवाजना कापी ज़्यादा sweet tone करती ह मतलब कि आपसे बात करने के दुरण ज़्यादा तर अगर वो आपकी आवाज की ही तारीफ करती है, तो मतलब कि लड़की आपसे impressed हो चुकी है, लड़की ऐसा काम तब करती है, जब वो लड़के को पसंद तो करती है, मगर उसे कुछ कह नहीं पाती, तो घूम फिर के की तारीफ सुनना बहुत ही ज़्यादा पसंद हो, तो समझे ना मेरे भाई, यह पूर्वा पूरोसेसर जुमाना आपको समझे ना एक्स्प्लेन करके, यह वे नहीं समझे, पसीने में गिला हुआ पड़ाओ भाई, बहुत मैनत लगती है, कूलर बंद करो, एसी बंद करो, अकलाने लग जाती है आपके सामने, लड़की बात करते करते, नर्वस होने लग जाती है आपके सामने, और इतना इनी लड़की जब आपसे बात करती है ना, तो उसके जो हैंड होते हैं, वो कभी क्रॉस में नहीं होते हैं, हमेसा हैंड उसकी फ्री होते हैं, एकदम हाथ जुला कर आपसे बात करती है, पैर को कभी आगे लेके जाना, कभी पीछे लेके आना, और यहां तक कि पैर को कभी वो अपने इसकी लड़कियां ऐसा नहीं करती है, अब देखो भाई, मैं आपको सबसे बड़ा confusion दूर कर देता हूँ, कि गल में और उसके बाद जो होता है लेडी में बहुत ही जादा अंतर है, जमीन आसमान का अंतर है, हाँ ठीक है, कुछ चीजे similarity होती है, मतलब कुछ चीजे मैच करती है, जैसे लंबे-लंबे बाल, ठीक है, बोलने का तरीका, मगर जो सोचने का तरीका होता है, वो लेडी और गल का एकदम अलग-अलग होता है, दोनों का एक समान नहीं होता है, तो यहाँ पर लड़की ऐसा काम करती है, मगर जो लेडिय इसकी लड़की जो वो आपसे बात करती है, तो वो confused नहीं होती है, वो ज्यादा nervous नहीं होती है, वो एकदम relax होकर आपसे बात करना चाहती है, ताकि उसका mind यह कहता है, कि अगर मैं इसके सामने confused हो गई, या फिर मैं नर्वस हो गई, तो यह लगगा कि मैं ही डर रही हूं, और जब मैं ही डर रही हूं, तो यह मुझसे बात नहीं करना चाहेगा, और जब बात नहीं करना चाहेगा, तो कहानी आगे नहीं बढ़ेगी, तो इसलिए वो ज़्यादा घबराती नहीं, ज़्यादा nervous नहीं होती है, बहुत ही कम बोलती है, मगर ऐसा कोई काम नहीं करती ह आपके समय बात कर रही है नोगा तो अपने हाथ को cross कर के बैच जाएगी उस पर अपने हाथ को पर अपना हाथ को rub करेगी या अगर आपके सीट पर बैठ रहे हो या फिर चेयर पर बैँठ रहे हो तो उसका एक टांग दुसरे टांग पर होगा लाइक कुछ ऐसा अब आप बोल लोगे कि सार वो तो attitude दिखा रही है कि इसे तो attitude दिखाना बोलते हैं अपने आपको सुप मारना कहते हैं नहीं मेरे भाई यह सिर्फ एक sign होता है psychological fact sign है जो कि आपको समझना है ठीक है और तीसरी बात मैं आपको समझाना चाहता हूं कि आपको लेट हो जाती हो उसके बाद लड़की आपके तरह पलट कर नहीं देखना चाहती है समझ गये इसका मतलब यह भी नहीं कि आप जल्द बाजी करो प्यार में मगर इतना भी जादा मत सोजाओ भाई मेरे कि आपके गाड़ी पर कोई और बैट कर राइड लिकाल ले ठीक है त अब लास्ट है समझना भाई मेरे अब इतना लंबा भासन दे रहा हूं तो लाइक करना तो बनता है ना अगर वो लड़की आपसे प्यार कर रही है और आपको वो नहीं कह पा रही है क्योंकि उसको डर लग रहा है कि आप पतानी उसको बात को सुनने के बाद क्या जज करो तो इसके लिए फ्रेंड वो इस काम का जरूर रूपयो कर गए और आपको जरूर देने लग जाएगी अब वो चाहे लेडी हो चाहे वो गल हो समझना भाई मेरे मैं क्या संजाना चाहता हूं वो आपको कुछ इस तरह का इमेज आपके समने तयार करेगी कि दुनिया में इ मुझे कोई टाइम देता ही नहीं है तो मैं पता है मिद्र को ऐसे लड़के बहुत जादा पसंद रहें जो अच्छी तरीके से बात कर सकें जो मतल की सबसे कर सकें और चिसी और चीजकी भूग की प्यास ही नहीं है मेरे को बस सच्चे दोस्त की तालसे है लाइक कुछ ऐसा कि अपे लुए नहीं दाल कैसे गलेगी थोड़ा आप भी दिमाग लगाओ मेरे भाई प्यार का मामला है इसमें दिल से काम लेना चाहिए अगर आप दिमाग से काम लेते हो तो कभी मात नहीं खाओगे तो इस बात को जरूर समझ यहाई अब देख लो भाई गिने चुने जि अब अगर आपको इससे भी ज्यादा नए पोइंट सुनने या फिर इससे भी इंट्रेस्टिंग पॉइंट उसके लिए आप कमेंट कर सकते हो पार्ट टू ठीक है भाई मेरे बस इतनी से बात कहना चाहूंगा आपको कौन सा पॉइंट अच्छा लगा आप मुझे कमेंट कर करना अपको अपने दोस्ते आर के साथ यह वीडियो शेयर करना अगर आपको मेरी बात पसंद आयो अच्छी लगी हो दिल को चूग यह तो फॉलो करना ठीक है मतलब शेयर करना